की जीन है है की फ्रेंट वेलीं आप हम आप तुम आ चैनल में हुँ आपकी फ्रेंड बर्षा अज की यदुम बात करेंगे जेयस्थी को राएक किजिएlingt है किसी भी तरेगी को भी कोई हो तो जरूर बताएगा स्टार्ट करते हैं कोशन देखें यहां पर हमारा कोशन है अब हमापको जी असट का पूरह नाम बताना है अप्शन से रविस सप्लाइट गोट संसर्विस टेक्स जर्नल सेल्स टेक्स या फिर्योंट से टेक्स फ्रेंट्स यहां पे जी एस्ट के फूल फुल फॉर्म की बात करें तो राइट अंसर हो जाएगा ऑप्शन बी चोकि होत में कब लागू की गए थी 1st July 2017, 1st April 2017, 1st March 2017 यह 1st July 2017 अब यहाँ पर 2017 है, इतमें 2017 में आया था, आपको मंस पता हो करना है, क्योंकि देट भी सब की सेम है, तो देखें, यहाँ पर इसका राइडा अंसर हो जाएगा, आपको बताना है, तो आपको बताना है, इसमें जो इसका राइट आंसर है, तो देखें, यहाँ पर option भी राइडा अंसर हो जाएगा, Canada, जिबकि देखी friends, Brazil जो है, वो भी GST के dual concept पर चलती है, तो इंडिया, Canada, इन ब्राजिल यह तीन कंट्रिय है, आपको इसको अच्छे से याद रखना है, नेक्स कोशन पर आते हैं, comprehensive, multi-stage, destination-based tax होता है, जो कि लेविड होता है, जो भी हमारे every value additions, जो भी होते हैं, उस पर लेविड होता है, ठीक है, तो जो destination-based होता है, multi-stage है, इसलिए, यहाँ पर इसका option यहाँ पर e-right answer होगा, यह based on destination है, नेक्स कोशन पर आते हैं, note कर लेजे, आ, zero rate, ठीक है, आ, zero rate, second है हमारा, आ, lower rate, ठीक है, third है, third है हमारा, standard rate, ठीक है, third है standard rate, fourth है हमारा यहाँ पर आ, higher rate, ठीक है, यह चार तरह की है, चार तरह की structure होते है, zero rate, lower rate, standard rate और higher rate, यह चारों आप यहाँ पर अपने notebook में लिख लेजेगा, अच्छे से हो सकता है कि यह, इसमें से आप भी कोई question बन जाए कि वो कौन-कौन सी है, ठीक है, next आते हैं, अब देखें, यहाँ पर पूछा है, the maximum rate of CGST is, अब CGST की जो अधिक्तम rate है, वो कौन सी है, यह पूछा गया है, 28, 12, 18 या फिर 20, तो देखें, अगर यहाँ पर बात करें हम CGST की, अब आपको friends सबसे पहले यह पता होना चाहिए, CGST क्या होता है, तो CGST होता है, Central Goods and Services Tax, ठीक है, Central, सेंटर कर लिजए, अफिर Central Goods and Services Tax, ठीक है, अब देखें, यहाँ पर इसकी rate पूछी गई, तो friends, यहाँ पर options यह हमारे 4 ही गलत है, क्योंकि यहाँ पर सही option नहीं, given है, सही option है, हमारा 40%, maximum rate है 40% की CGST की ठीक है, ठीक है, तो आप इसे note कर लिजए 40%, next question पर आते हैं, अब यहाँ पर हमें पूछा गया, the maximum rate of SGST, UTGST is, अब friends, सबसे पहले इनकी full form आपको पता होनी चाहिए, SGST की क्या होती है, तो देखें, SGST की full form यहाँ पर होती है, State Goods and Services Tax, ठीक है, क्या होगा, State Goods and Services Tax, और देखें, यहाँ पर एक और आपको full form ते रखी होगी, UTGST, तो देखें, UTGST जो है, इसकी full form यहाँ पर होती है, UT का मतलब होता है, Union, Territory, आप यह पूरा नाम लिख लेजएगा, Union, Territory, Goods and Services Tax, ठीक है, अब यहाँ इन दोनों की full form होगे, अब यहाँ पर maximum rate इनकी पूछी होई है, तो देखें, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, ऑप्शन नमर्ट C, जो कि है, हमारा 20%, यह 20% होती है, ठीक है, नेक्स्ट आते हैं, फ्रेंट्स है, यहाँ पर एक और चीज़ आप लिख सकते हैं, यह यह तो सेंट्रल बेस्ट होती है, यह तो सेंट्रल में जितने भी गुच्छन सर्विसेस सेल कि जाते हैं, उन सब के बिस्स पर लगाई जाते हैं, लेकिन UTGST के होते हैं, इसके अंदर, जो भी हमारी सप्लाई होती है, अल्कोहलिक लिकर की, ठीक है, हुमन कंजम्शन से रिलेटेड, वो UTGST में सामिल नहीं की जाती है, ठीक है, सिर्फ इतना ही डिफरेंस है, वो UTGST में सामिल नहीं की जाती है, नेक्स्ट आते हैं, अब यहां पर हमें codes पूछे हूँ है, which code is used to classify goods and services under GST, यानि कि GST के अंदर goods and services को जब classify करते हैं, तो कौन सा code यूज करते हैं, आपको ये बताना है, HSN code, SAC और HSN, GST और SAC, तो देखें friends, यहां पर आपको पहले सारे code के बारे में मैं आपको बता देती हूँ, देखें, यहां पर SAC code दे रखा है, इसकी full form होती है, servicing accounting code, कई जगे आपको service मिलेगी, तो आप देख लीजेगा, servicing accounting code, ये इसकी full form है, अब देखें, ये SAC है, यहां भी SAC की यही full form है, अब आप HSN की देख लीजे, तो देखें, HSN की full form होती है, harmonized system, no man, cletcher, मैं उपर लिख देती हूँ, no man, cletcher की spelling, no man, no man, cletcher, c, l, a, t, u, r, e, ठीक है, harmonized system, no man, cletcher, ये HSN की full form है, GST की तो आपको पता ही है, goods and services tax, ठीक है, तो देखें, यहां पर अगर हम बात करें, goods and services tax को classify करने की, तो यहां पर option, b, right answer है, क्योंकि SAC और HSN होते हैं, यह दोनों ही use किये जाते हैं, जह हम goods and service दोनों को classify करते हैं, जबकि SAC सिर्फ service से related होता है, goods से related नहीं होता है, लेकिन यहां goods and service दोनों की बात करें, इसलिए यह दोनों code आएंगे हमारे, I hope यह आपको clear होगा, इक और चीज, आप note कर लीज, आपके note book में, यह HSN जो होता है, HSN, इसके अंदर code होते हैं, वो हमारे digits में given होते हैं और यह digits में कैसे होते हैं, यह two digits होते हैं, four digit होते हैं, six digit में होते हैं, और eight digit में, इतने digit में, यहाले code mention किये जाते हैं, 2, 4, 6, 8, two, worshралif asi刃, में यह code होते हैं तो यह था हमारा I hope यह concept आपको clear हुआ होगा next आते हैं अब what does I in the IGST stands for? अब IGST में I का क्या मतलब आपको यह बताना है तो देखें यहाँ पर IGST में options है internal, integrated, internal या फिर यहाँ पर intra तो देखें यहाँ पर जो right answer होगा वह होगा option number B जो कि हमारा integrated इसकी full form होती है integrated goods and service tax ठीक है अब देखें यहाँ पर जो integrated जो होते हैं यहाँ पर यह बात की गई है कि IGST जो charge किया जाते हैं लेवेड होते हैं वो central के दौरा होते हैं और यह interstate supply जो होती है goods and services की interstate में उन पर यह charge किया जाता है तब यह use होती है IGST ठीक है interstate में जो भी goods and services होंगी transactions उसके business पर IGST को क्या किया जाता है तो आई होप आपको यह भी clear हुआ होगा next question पर आते हैं देखिए अब हमारा यहाँ पर जो topic था goods and services text का वह यहाँ पर हमारा खतम हो गया अब यहाँ पर थोड़े बिल के question से वह हम कर लेते हैं what is the what is the bill receivable account किस तरह का होता है personal account, machinery account, real account या फिर nominal account तो देखिए जो हमारे bill receivable account होता है वो हमारा real account होता है option से यहाँ पर हमारा क्या है right answer है next आते हैं अब bill of exchange includes अब bill of exchange में क्या can include किया जाता है तो देखिए फ्रेंड bill of exchange की बात करें तो इसमें अगर हम बात करें तो देखिए इसमें order to pay है request to pay है promise to pay है और अलोग दिये तो फ्रेंड्स ही इसमें bill of exchange में किसी भी तरह की request नहीं होती है promise होती है हमारे promiseary note में और option इसलिए हमारा फोट भी कर जाता है answer आएगा option A order to pay प्लॉफ exchange में order किया जाता है promise to pay किया जाता है ठीक है तो option यहां पर यह हमारा right answer है next question पर आते हैं which bill is drawn and accepted in the same country अब इसमें से कौन सा bill है जो कि draw और accept किया जाता है same country में एक ही देश में कौन सा bill तयार और सुईकार किया जाता है तो देखें यहां पर हम बात करें तो इसका right answer हो जाएगा option C inland नाम से ही पता चल दा है inline ठीक है और जो same country में और different country में होंगे तो आपर foreign bill हो जाएगा ठीक है अब एक और चीज याद रख लीजिए आपर trade bill होता है वो trading जब एक businessman दूसरे businessman की help करने के purpose से जब वो उसको bill देता है तो accommodation bill कहलाता है तो यह हो गए हमारे इनकी meaning next आते हैं who draws a bill of exchange bill of exchange जो है वो कौन draw करता है या लिखता है creditor data holder या फिर none of the above तो यहां पर बात करें तो यह holder होता है बिल का holder है वो draw करेंगा ठीक है और डाटर creditor ठीक है हम यहां पर holder की बात करें होल्डर करें ऑप्शन सी राइट अंसर है next है what is the person known as who draws a bill of exchange अब उस परसन को क्या कहते हैं जो draw करता है बिल को draw pay draw या फिर none of the above तो देखिए जो बिल को draw करता है उसकी हम बात करें तो यहां पर उसको भूला जाता है drawer और जिसको बिल दिया जाता है वो कहलाता है draw और जो उसको payment लेता है उसको payment करता है वो गोलता है pay तो देखिए यहां पर option a right answer drawer जो draw करता है यानि कि बिलकु लिखता है वो drawer कहलाता है next है what are the three additional days known as that drawer gives to the drawer for payment यानि कि वो जो जो भी मैंशन maturity time होता है जैसे कि तीन महिने का time है उसमें तीन दिन additional उनको दिये जाते हैं उनको क्या कहा जाता है conditional days, additional days, days of grace या फिर days of rebate तो friends उन तीन दिन को कहा जाता है days of grace जैसे कि for example अगर 15 March को उसकी maturity होने वाली है बिल की तो उसका payment कितना होगा 18 March ठीक है तीन दिन add करके ठीक है तो यहां पर उनको बोला जाता है days of grace option next है what kind of acceptance is known as the known as when the bill is accepted without any condition यानि कि बिना किसी शर्त के बिल कब स्विकार किया जाता है qualified acceptance में conditional blank या पर journal में तो देखें यहां पर बात की जा रही है बिना किसी condition किया रहा है तो देखें यहां पर qualified or conditional दोनों को का जाता है यानि कि हम ऐसे बोल सकते है qualified acceptance is also known as or referred as conditional acceptance तो दोनों का मतलब क्या होता है एक है एक है एक ही नाम से दोनों को जाना जाता है अब इन दोनों में क्या होता है कुछ conditions होती है यानि कि यहां तो बात की जा रहे है without condition लेकिन इन दोनों में ही condition होती है कि जैसे कि कितना सम किस मोड से कहां पर पेमेंट करना है यह सारे चीज़ें कॉंटाट में मैंशन होते हैं तो यह option कट गया बे कट गया blank acceptance होती है यह acceptance blank paper पर दी जाती है यानि कि आपका bill drawn नहीं हुआ है उससे पहले आपने blank paper पर पहले सी acceptance दे दिया है ठीक है वह blank acceptance होती है तो यहां बें without condition पूछा गया तो right answer हो जाएगा आपका option D जो कि हम आपका journal acceptance बिना किसी acceptance के दे रहे हैं bill तो वह journal acceptance है नेक्स्ट आते हैं when the bill is noted from the notary public it is known यानि कि जब noted होता है notary public में तो उसको क्या कहा जाता है noting discounting accepting या फिर none of the above तो friends उसको कहा जाता है noting और इसमें जो भी expenses लगते हैं उसको बोला जाता है नोटिंग चार्चेस यानि कि इस पूरी प्रोसीजर में जितने जो भी एक्सपेंसेज लगते हैं उस एक्सपेंसेज को बोला जाता है कि नोटिंग चार्चेस लगे हैं ठीक है तो यहां पर हमारा राइट आंसर है नेक्स कोउषन है वाट इस बाते हीड हैं तो यहां पर अगर आगर हम बात करें तो तो देखें यहां पर right answer हो जाएगा option number rebate पर देते हैं कोई भी बिल तो उसको कहा जाता है कि due date से पहले उसका payment किया गया है तो option A यहां पर हमारा क्या हो जाएगा हमारा यहां पर right answer हो जाएगा the credit balance in the bank account is अब जो credit balance है जो bank account में वो हमारा क्या show करता है options है and assets and liability and expense or contingent liability तो देखें यहां पर अगर हम बात करें credit balance की जो कि हमारा bank account के अंदर show करता है तो यह show करता है हमारी liability को जबकि अगर हम debit balance की बात करें तो हमारे assets को show करता है इसलिए यहां पर option जो है हमारा to वो हमारा right answer होगा next है returns outward book makes record of यानि कि return outward book जो होती है वो किसका record करती है तो देखें options है goods return to the suppliers यानि suppliers को good return किया goods return to customer यानि customer को good return किया उसके बाद है यहां पर goods return to proprietor, proprietor को goods return किया तो यहां पर इसका right answer होगा तो यह है हमारे options तो दीखें यहां पर अगर हम बात करें goods outward book की तो देखें यहां पर हमें बताता है कि जो हमारे suppliers है उनको हमने जो माल है उसको वापिस कि goods return to suppliers return outward book की हमें show करता है इसलिए option है यहां पर हमारा right answer है next question पर आते हैं next question है हमारा cash book prepared on impressed system in अब जो cash book आव इंपरेस सिस्ट्म में दिख़ाई Smith क्योंद इर्फरी करते हैं तो सयं किष्टप्रिए हैं गुत यहां पर अगर में करें तो इंप्रेस्ट शिष्टम के अंदर हम अपनी कैश्पोम करते हैं वह हमारी pretty cash book क्यालाते है friends mainly pretty cash book cash book होते हैं जिसके अंदर हम जो छोटे-छोटे हमारे जो खर्चो होते हम उसको include करते हैं फिर बाद में जब हम उसको उससे related account में posting करते हैं तो direct एक अगर हम एक item की रूप में उन सबको include कर लेते हैं for example जैसे कि हमने प्रिटी कैश्बूक में खरीदे पैंसिल्स एरेजर स्केल यह सारी चीजह खरीदी तो प्रिटी कैश्बूक में तो यह अलग अलग मैंशन कर दी जाएगे लेकिन जब हम इसकी पोस्टिंग करेंगे जर्नल में या फिर अधर इस रिलेटेड लेजर में तो वहाँ पर हम पोस्टि करेंगे ऐसा इस टेशनरी वहाँ पर इस टेशनरी शो किया जाएगा प्रिटी कैश्बूक का मेन परपस होता है जैसे जो भी पर इस टाइम रिकॉर्ट करना ठीक है क्योंकि चोट चोटे खट्चे ऐसे होते हैं बाद में भूल जाएगे तो प्रिटी कैश्बूक उसे टाइम नोट कर लिया जाते हैं फिर बाद में जब उसको उसे रिलेटेड जो पोस्टिंग होती है जब वहाँ पर उसको ट्रांस कभी हमें पता चले कि for example stationery वह हमारी ज्यादा मांट के आगे तो हम बाद में as a reference देख सकते हैं कि इस stationery में actual में हमने कौन-कौन से आइटम पर्चेस के हैं ठीक है तो यह था हमारा प्रिटी कैश्बूक उप्शन थर्ड राइट आंसर है next आते हैं the statement sent along with purchase return is अब खरीद return के साथ भिजा गया बयान क्या कहलाता है credit note, bills payable book, debit note या फिर purchase return book तो देखें यहां पर बात की जा रहे है एक statement की जो कि हम purchase return करते हैं तो उसके साथ हमें एक note भीजना होता है उसको हम क्या बोलते हैं तो देखें यहां पर इसका right answer होगा option number A जो की हमारा है credit note, credit note क्यालाता है क्योंकि उस पर पूरा mention होता है कि हमने इतने रुपे का माल send किया है तो option A यहां पर हमारा right answer हो जाएगा बिल पेस्पल बुक में जो भी हम बिल पे करते हैं उसके बारे में mention होता है तो यह नहीं होगा debit note हमारा जब भी हम किसी भी तरह का कोई भी sales return चीज होती है तब हम लिखते हैं और purchase return book हमारी purchase return से related होता है लेकिन वह कोई statement नहीं होता statement में सिर्फ credit note आएगा ठीक है नेक्स्ट आते हैं bank reconciliation statement is prepared by अब जो bank reconciliation statement होता है यह question friends बहुत पूछा जाता है बहुत सिम्पल है customer bank reserve bank of India या फिर इदर बी और सी तो friends जो bank reconciliation या फिर जिसको आप short में बोलते हो बी आरे सी यह prepare किया जाता है customer of the bank ठीक है customer यह देखता है कि bank में जो भी transactions उसके द्वारा किये जा रहा है bank से bank उसकी सही time पर posting कर रही है या नहीं या उसके पास जो book है passbook उसमें सही entry की जा रही है नहीं तो इन दोनों को match करने के लिए वो जो statement बनाता है उसे बोलते हैं ब्रस यानि कि bank reconciliation statement cashbook का passbook से मिलान करने के लिए ठीक है next आते हैं friend से थोड़ा बड़ा question है तो मैं इसको phone side छोटा कर रहे हूं तो I hope आपको clear होगा या फिर आप दो बार देख लीजे पहले आप question पढ़ लीजे देखिए question है हमारा while preparing bank reconciliation statement checks paid into bank but not yet cleared are यानि कि जब आप bank reconciliation statement prepare करते हैं तो check जो आपका bank में paid हो गया है लेकिन वो अभी तक clear नहीं हुआ है एक तरह से bank के द्वारा तो ठीक है options देखिए यहां पर कौन क्या क्या हो सकता है चार options है हमें यहां पर देखिए added to balance as per cash book to arrive at the balance as per pass book या फिर deducted to the balance as per cash book to arrive at the balance as per pass book फिर है divided in the balance as per cash book to arrive at the pass book और multiplied to the balances as per cash book to arrive at the balance as per the pass book friends यहां पर आप देखिए यहां पर इन्होंने चार options आपको provide किया है ठीक है तो देखिए चार options के according आपने एक चीज़ देखिए होगी जब भी और हम other best BHH देखिए तो या तो वहां पर हम चीज़े add करते हैं या less करते हैं जब्कि यहांपर क्या है multiply तो यह कटकी है option यह नहीं कोई भी statement कोई भी entry होती है उसको divide करते है नहीं multiply सिर्फ एड करते हैं या फिर लैस करते हैं कोई भी आइटम तो अब हमें option A2 में से देखना है तो देखें यहां पर यह था कि जो जो check है वो bank में दे दिया गया है लेकिन वो clear नहीं हुआ है तो इसका मतलब क्या है कि आपने तो उसको add कर लिया हुआ कि अब हमारे account में इतने रुपे हुए नहीं तो आपको क्या करना पड़ेगा डिड़क्त करना पड़ेगा तो यहां पर दिखे option to write answer होगा deduct to the balance as per cashbook और arrive at the balance as per passbook ठीक है तो यह आपका option correct होगा option 2 I hope यह भी option आपको clear हुआ होगा नेक्स्ट आते है errors which affect one account can be अब हमें ऐसे errors बताने हैं जो सिर्फ एक account को effect करते हैं तो options देख लीजिए errors of omission, error of principal, error of posting या फिर error of commission तो देखें यहां पर यह बात कर रहे हैं एक account को effect करें तो देखें friends अगर error of omission होगा तो यह account से related नहीं है principal double account से related होता है commission भी नहीं होगा error of posting हमारे एक account से related हो सकता है कि हमने एक account में posting नहीं की है ठीक है तो यहां पर option third जो है वो इसका right answer हो जाएगा posting से related चीज़े हमारी one account में effect करेंगे जबकि principal दोनों पर based होगा commission भी दोनों पर based होगा और commission भी हमारे दोनों side based होगा इसलिए option third है यहां पर हमारा right answer है next आते है errors of carry forward from one year to another year effect याने कि एक वर्षे दूशे वर्षे तक आंगे ले जाने की तुर्टियां क्या कहलाते हैं personal account से होते हैं real account से तो देखें यहां पर errors of carry forward from one year to second year में क्या ले जाते हैं balance sheet तो आपको घुमाकर यह question आपसे कर लिया गया है एक तरह से आपको यह बताना है कि balance sheet में कौन कौन सी चीज़े जाती है तो friends यहां अगर हम बात करने तो देखें यहां एक साल से दूसरे साल में forward की बात कर रहे है ठीक है इसका मैंने आपको एक hint दे दिया है इसका answer आपको खुद बताना है ठीक है मैंने आपको hint दे दिया है अब दिखें BRS से ही related है एक और question हमारा which of the following errors is an error of omission अब मैं बताना है error of omission से related इसमें से कौन सी error है option one है sale of 800 rupees was written in the purchase journal यानि कि 800 रुपे की आपकी sale हुई है लेक लेकिन option है wages paid to the sohan यानि कि sohan को wages paid की और वो उसके लेकिन account में debit कर दिया है फिर है total of sales journal यानि कि social journal का जो total है वो आपने sales account में post नहीं किया है नेक्स्ट है the total of sales journal has posted to the sales account अब जो total है वो sales account में आपने पोस्ट कर दिया है अब आपको यहांब क्या बताना है omission बताना है कि इसमें से कौन सा error of omission है तो आप ध्यान से देखी friends यहांपर error of omission की बात करा यानि कि दोनों तरफ तो देखी यहांपर तो यहांपर यह entry हुई तो यह थे हमारे बिल्कुल सही है क्योंकि जिसकी entry थी वहां पोस्ट कर यह बिल्कुल correct है लेकिन options के according देखे तो यहांपर option 3 हमारा right answer हो जाएगा I hope यह भी आपको question clear हुआ होगा तो यह थे हमारे questions I hope आपको यह सारे questions clear होगे किसी भी तरह की कोई भी query हो तो जरूर बताएगा आज के इतना ही वीडियो कैसे लगी comment section में जरूर बताएगा वीडियो को like कीजे friends here share कीजे और अभी तक चैनल को subscribe ने किया तो please चैनल को subscribe कर लीजे नेक्स वीडियो में फिर मिलते हैं और विची वीडियो के साथ अब तक की देट टेक केर बाइबाई पाइब कर दो